हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि जब हम किसी आइटम को सेल करते हैं उस दौरान में यदि कस्टमर प्रोडक्ट को घर मंगाता है तो उसके लिए हम जो Delivery Charge होता है उसका एंट्री किस प्रकार करेंगे। और पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि यदि हम कोई आइटम को सेल करते हैं उस दौरान में हमको यदि उस आइटम पर डिस्काउंट देना होता है तो उसका एंट्री हम लोग कैसे करते हैं। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वह वीडियो देख लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे चलते हैं वाउचर्स में और पुराना जो इनवॉइस था हम उस पर आ जाते हैं। आपको याद होगा कि जब मैंने डिस्काउंट से रिलेटेड वीडियो बनाया था तो उस पर हमने सेम यही डेटा को आपको एक्सप्लेन किया था। उसी पर अब हम लोग क्या करेंगे कि Delivery Charge को यहाँ पर काटेंगे। मान के चलते हैं यही कस्टमर ने इसी सेम प्रोडक्ट को मंगाया है घर पर, तो इसके लिए हमको Delivery Charge इस पर लेना है। तो हम एंटर करते हुए आएंगे, यहाँ पे जो आइटम का लास्ट एंट्री है एकदम वहाँ पे आ जाएंगे। अब देखिए हम यहाँ पे लास्ट पर आ चुके हैं। अब जैसे ही हम यहाँ पे एक बार एंटर बटन प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे टोटल अमाउंट अभी देखने को मिल रहा है। और एक बार जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो अब टोटल अमाउंट आपको इसके ऊपर देखने को मिलता है, ना कि इसके लेजर के नीचे में। तो अब, अब हम यहाँ पे जो भी चार्जेस वगैरह वो काटने होते हैं, जो भी टैक्स होंगे, वो सारा सब कुछ हम लोग यहाँ पे तैयार करेंगे। यहाँ पे आपको ऑल्ट सी प्रेस करना है। अब यहाँ पे हम इससे काटने वाले हैं Delivery Charge, तो हम यहाँ पे शॉर्टकट में लिख देते हैं डीसी करके, तो Delivery Charge हो गया। इसको हम लोग रखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंदर में, और देखिए इसको अभी हम लोग अदर में रखेंगे। अब यहाँ पे हमको बताना है कि जो भी आप यहाँ पे प्रोडक्ट लिए हैं उस पर हम कितना परसेंट Delivery Charge यहाँ पे काटेंगे। तो मान के चलते हैं कि आसपास का इलाका है तो हम एटलीस्ट दो परसेंट Delivery Charge लेंगे। एंटर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे अब आपसे पूछा जाएगा कि मेथड ऑफ कैलकुलेशन कौन सा रहेगा, तो यहाँ पे जो रहेगा पूरा टोटल का सेल अमाउंट है उसका ये काटेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ऑन टोटल सेल रख लेते हैं और यहाँ पे राउंडिंग मेथड को अभी हम लोग not applicable रखेंगे। उसके बाद सिंपली इसको हम लोग एक्सेप्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो टोटल इसका अमाउंट आया था उसका ये क्या किया, दो परसेंट जो भी Delivery Charge था वो काट करके यहाँ पे पूरा काट चुका है ऑटोमेटिकली। अब सिंपली हम इसको एक्सेप्ट कर देते हैं न्यू रेफरेंस पे, और देखिए वह इनवॉइस पे हमने क्या किया, Delivery Charge काट लिया है। अब यदि आप इसको प्रिंट करते हैं तो इसका प्रीव्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखिए तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डीसी टू परसेंट काटा गया है, जो कि हुआ है करीब करीब तीस रुपये के आसपास मान सकते हैं आप। तो इस प्रकार से यदि आपको भी प्रॉब्लम आती है Delivery Charge वगैरह वो काटने में, तो आप इसका यूज़ करके काट सकते हैं। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जैसा कि अभी आपने देखा कि हम जब यहाँ पे Delivery Charge क्रिएट कर रहे थे, इस दौरान आपको यहाँ पे देखने को मिला राउंडिंग मेथड। इसका यूज़ आपको किस प्रकार करना है हम आपको अगले वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, तो अगला वीडियो जरूर देखिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि जब भी हम वीडियो डालेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकेगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।